नमस्कार दोस्तों, मैं निहारिका सिसोदिया और स्वागत है आप लोगों का PrepApp पे। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि हम लोगों ने IndianGeography का रिवीजन कोर्स स्टार्ट किया था। प्रीवियस chapter के अंदर हम लोगों ने देखा था basics of Indian geography, India की लोकेशन, साइट्स, इन सब के बारे में देखा था। आज के वीडियो के अंदर हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं फिजियोग्राफिक डिविजन्स के बारे में, ओके, जिसमें मेनली जो आज का हमारा टॉपिक रहने वाला है वो रहेगा हमारा हिमालयाज के ऊपर, ओके। फिर हम लोग एक एक करके सारे फिजियोग्राफिक डिविजन्स को देखेंगे। तो मेजरली सबसे पहले देखेंगे क्या क्या इंडिया के फिजिकल डिविजन्स हैं, then Himalayas के बारे में पढ़ने वाले हैं, उसके बाद फॉर्मेशन ऑफ हिमालयाज क्या हुए थे, then Himalayas के जो पार्ट हैं जैसे ट्रांस हिमालयाज, आपका greater Himalayas, middle Himalayas and Shivaliks, इन सब के बारे में भी हम लोग डिटेल में देखेंगे। चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। सबसे पहले आ जाते हैं कि इंडिया के फिजियोग्राफिक डिविजन्स कितने हैं। तो इंडिया को छह मेन पार्ट्स में डिवाइड किया गया है उनके फिजिकल फीचर्स के आधार पे। तो first is your northern and north eastern mountains, जिनको हम लोग हिमालयाज भी कहते हैं। Second is your northern plains, then आ जाता है आपका पेनिनसुलर प्लेट्यू, then आ जाता है इंडियन डेजर्ट, आपके coastal plains and islands. Okay, ये इंडिया के मेन फिजियोग्राफिक डिवीजन है। वन बाय वन हम लोग सारे फिजियोग्राफिक डिविजन्स को देखेंगे, क्विक रिवीजन करेंगे, एक एक टॉपिक को कंप्लीट करते जाएंगे और साथ ही में उससे रिलेटेड जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है उनको भी हम लोग सॉल्व करते जाएंगे। चलिए बढ़ते हैं और सबसे पहले आ जाते हैं हिमालयाज पे। तो हिमालयाज क्या है? सबसे यंगेस्ट माउंटेन रेंज है वर्ल्ड की, जो कि फोल्ड माउंटेन रेंजेस की कैटेगरी में आता है। हिमालयाज पूरा एक माउंटेन नहीं है, जबकि इसमें बहुत सारी पैरेलल रेंजेस ऑफ माउंटेन है। ओके, जैसे आपको पता ही होगा ट्रांस हिमालयाज है, उसके बाद हमारे ग्रेटर मिडिल हिमालयाज की जितनी भी रेंजेस है, आप इन डिटेल बात की जाओ तो काराकोरम, झांस्कर, ये सब क्या है, पैरेलल रेंजेस हैं। ओके, इसकी जो एवरेज हाइट है वो 600 मीटर्स तक है और साथ में इसकी जो विड्थ है यानी कि चौड़ाई जो है वो आपको देखने को मिलेगी 180 से 200 किलोमीटर्स ईस्ट में, मतलब कि जहां पर हमारा जम्मू एंड कश्मीर और ये एरियाज हैं, अगर यहाँ पर बात की जाए तो यहाँ पर आपको बहुत ज्यादा चौड़ाई देखने को मिलेगी 180 से 200 किलोमीटर तक। वहीं पर अगर आप बिल्कुल वेस्ट तक जाते हैं तो आपको क्या दिखेगी, 5 किलोमीटर्स तक इसकी विड्थ जो है वो देखने को मिलेगी। इसमें दो सिंथेक्शियल बैंड्स भी आपको देखने को मिलेंगे। सिंथेक्शियल बैंड्स का मतलब है एक शार्प टर्न, जैसे कि कोई लाइन यहाँ जा रही है and it's taking a sharp turn. तो हिमालयस की बात की जाए तो देखिए ये यहाँ से यहाँ जा रहे हैं, ओके, फिर यहाँ जाके क्या कर रहे हैं, एक शार्प टर्न ले रहे हैं। तो एक यहाँ पर सिंथेक्शियल बैंड है, सिमिलरली यहाँ से एक शार्प टर्न इस साइड लिया जाता है, ओके, तो यहाँ पर एक सिंथेक्शियल बैंड है। तो दो सिंथेक्शियल बैंड्स इंडिया को देखने को मिल जाते हैं हिमालयाज में, एक आपका यहाँ पर है और दूसरा आपका यहाँ पर है। ओके, चलिए देख लेते हैं कि हिमालयाज का फॉर्मेशन कैसा हुआ था। तो हिमालयाज का फॉर्मेशन, वैसे तो ये प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी हम लोग जब पढ़ेंगे उसके अंदर हम लोग बहुत डिटेल में देखने वाले हैं, लेकिन अभी हम लोग एक ओवरव्यू देख लेते हैं कि क्या है। तो सब कॉन्टिनेंट्स और उनके फॉर्मेशन से पहले पूरा एक लैंडमास था जिसका नाम था पेंजिया, ठीक है। वहां पर उसके दो पार्ट्स थे, वन वाज आपका गोंडवाना लैंड और आपका था अंगारा लैंड, जिसमें इंडिया और ऑस्ट्रेलिया जो थे वो गोंडवाना लैंड के पार्ट थे। धीरे धीरे क्या होता है, गोंडवाना लैंड से इंडिया और ऑस्ट्रेलियन प्लेट्स जो होती है वो क्या करती हैं, वहां से मूव होना स्टार्ट करती है। ओके, उससे सेपरेट होती है और वो क्या करती है, मूव होना स्टार्ट करती है और बाद में जाकर वो किससे टकरा जाती है, आपकी यूरेशियन प्लेट से। लेकिन उससे पहले ही क्या होती है, जो ऑस्ट्रेलियन प्लेट होती है वो सेपरेट हो जाती है और अलग जाकर अपना कॉन्टिनेंट बना लेती है। लेकिन इंडियन प्लेट जो रहती है वो आती आती है यहाँ पर कुछ सालों में और इसमें क्या करती है, यूरेशियन प्लेट से आके टकरा जाती है। तो ये जब कोलिजन होता है तो यहाँ पर सीरीज ऑफ रेंजेस स्टार्ट होते हैं। सबसे पहले जो फर्स्ट कोलिजन में जो आपकी रेंजेस बनती है that is your trans Himalayas, okay, which are not actual Himalayas में कहते हैं, हिमालयाज का एक्सटेंडेड पार्ट जिनको कहा जाता है। देन धीरे धीरे कंप्रेशन होता है, उसके साथ आपके रेंजेस बनना शुरू होती है। तो सबसे पहले आपके ग्रेटर हिमालयाज बनते हैं, फिर जो इनके है ना नदियाँ जो यहाँ से बह-, बहती हैं उसके जो सेडिमेंट्स आते हैं वो सब कंप्रेस होते हैं। देन आपके मिडिल हिमालयाज, आपके आउटर हिमालयाज, इस तरीके से तीनों रेंजेस जो है आपकी बनती है। एंड प्रेजेंटली भी बात की जाए तो हिमालय जो है वो इवॉल्व कर रहे हैं, ऐसा नहीं है अभी भी यूरेशियन प्लेट्स के साथ इनका चल रहा है और हर साल जो हिमालयाज की जो हाइट है वो हर साल क्या होती है, इंक्रीज होती है। सो बेसिकली हिमालयाज जो है वो आपकी ये जो पूरा, अ, फॉर्मेशन ऑफ हिमालयाज हुआ था तो यहाँ पर कुछ और भी फॉर्मेशंस हुए थे, कुछ और भी फॉर्मेशंस कहा जाए या मेजर फॉर्मेशंस जो कहा जाए तो एक तो आपके हिमालयाज बने थे कोलिजन की वजह से, बीच में और भी कुछ कुछ, अ, पार्ट्स हुए थे जो हम लोग प्लेट टेक्टोनिक्स में देखेंगे। तो वहाँ पर आपका जैसे कि प्लेट्यू का फॉर्मेशन हुआ था, फिर धीरे धीरे कैसे आपके नॉर्दर्न प्लेन्स बनते हैं, उसके अलावा आपका कैसे तिब्बतियन प्लेटू फॉर्म हुआ, ये सारी चीज़ें भी हम लोग दूसरे आने वाले Videos के अंदर देखने वाले हैं। तो यहाँ तक आपको समझ में आ गया कि फॉर्मेशन ऑफ हिमालयाज कैसे हुआ था, ठीक है। अब आ जाते हैं और देख लेते हैं कि हिमालयाज का डिवीजन कैसा है। सबसे पहले डिवीजन ऑफ हिमालयाज की बात की जाए तो दो तरीके के, दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। एक तो है आपका ट्रांस हिमालयाज और दूसरा है आपके मेन हिमालयाज। ट्रांस हिमालयाज क्या है, हिमालयाज का ही एक्सटेंडेड पार्ट है जिसके अंदर आपकी मेजरली तीन रेंजेस आती है, आपकी काराकोरम, लद्दाख और झांस्कर रेंजेस। झांस्कर रेंजेस को लेकर थोड़ा कंफ्यूजन है, कुछ लोग इसको ग्रेटर हिमालयाज का पार्ट भी कंसिडर करते हैं, कुछ इसको ट्रांस हिमालयाज में भी कंसिडर करते हैं। ओके, यहाँ पर हम लोगों ने इनको ट्रांस हिमालयाज का पार्ट ही कंसिडर किया है। सेकंड इज योर मेन हिमालयाज जो आपके तीन पार्ट्स के अंदर डिवाइडेड है। एक है आपका greater, middle and Shivalik Himalaya, Himalayas. Okay, अब एक बार थोड़ा सा मैप में देख लेते हैं। तो ये आपका जो मैप है ये आ गया। ये आपका सबसे ऊपर क्या है आपकी काराकोरम रेंजेस, उसके बाद क्या है आपकी Ladakh ranges and then your Zanskar ranges. फिर यहाँ पर है आपका ग्रेटर हिमालयाज जो यहाँ तक जा रहा है, बीच में है आपका मिडिल हिमालयाज एंड सबसे नीचे जो है वो है आपका शिवालिक रेंजेस। कुछ इंपॉर्टेंट पिक्स की बात अगर हम लोग कर ले, जो इंपॉर्टेंट पिक्स हैं उसमें आ जाती है के टू। के टू जिसकी आपकी ऊंचाई है eight six double one kilometres, जो कि इंडिया की सबसे ऊंची चोटी है। लेकिन ये क्या होती है, पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में आती है, पीओके में आती है, इसलिए हम लोग क्या करते हैं, कंचनजंगा जो कि यहाँ सिचुएटेड है, ओके, कंचनजंगा को हम लोग क्या करते हैं, सबसे ऊंची चोटी मानते हैं। लेकिन वर्ल्ड की बात की जाए तो वहां पर सबसे ऊंची चोटी कौन सी है आपकी, माउंट एवरेस्ट, जो कि हिमालयाज का ही पार्ट है, और वो कहाँ आपकी एट प्रेजेंट सिचुएटेड है, आपकी नेपाल, नेपाल के अंदर सिचुएटेड है। उसके अलावा भी कुछ इंपॉर्टेंट पिक्स है, जैसे कि माकुल, ये यहाँ पर ये एक इंपॉर्टेंट ही रेंज है। उसके अलावा आपके धौलाधर हैं, उसके अलावा नंदा देवी हैं, ये कुछ इंपॉर्टेंट पिक्स हैं। ओके, यहाँ तक समझ में आ गया। उसके अलावा ये जो एक्सटेंशन है, यहाँ से अगर आप यहाँ तक का पूरा एक्सटेंशन देखेंगे हिमालयाज का, तो यहाँ तक तो आपको ऊंची ऊंची पहाड़ियाँ देखे, देखने को मिलेगी। फिर ये जो सिंथेक्शल बैंड हो जाता है, यहाँ पर आपको कुछ छोटी छोटी हिल्स देखने को मिलती है। हिल्स क्या है, मतलब पहाड़ियों का ही छोटा छोटा रूप है। यहाँ पर जैसे पटकई बम, नागा हिल्स, मिजो हिल्स, फिर एक इंपॉर्टेंट आपको गारो, खासी और जयंती हिल्स मिलती हैं। ठीक है, ये भी हम लोग इसको वैसे डेक्कन प्लेटू का पार्ट कंसिडर करते हैं। और ये जो हिल रेंजेस जो यहाँ से जा रही है, यहाँ पर फिर आपको वाटर बॉडी आ जाती है और उसके बाद ये फिर से आगे नीचे निकलती है, कहाँ पर आपकी अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स में। ओके, यहाँ तक क्लियर है। अब आ जाते हैं सबसे पहले ट्रांस हिमालयाज के ऊपर। तो ट्रांस हिमालयाज क्या है? ट्रांस हिमालयाज का फॉर्मेशन हम लोगों ने देखा था, ये एक्सटेंडेड पार्ट है आपके हिमालयाज के अंदर, जो कि सेडिमेंट्री रॉक से बने हुए हैं। सबसे ऊंची चोटी कौन सी है इसकी, के टू या गॉडविन ऑस्टिन जिसको कहते हैं। यहाँ से सिंधु और ब्रह्मपुत्र रिवर का ओरिजिनेट होती है और साथ ही में कुछ इंपॉर्टेंट वैलीज, वैली क्या होती है, जो रेंजेस होती हैं उनके बीच का जो लैंडमास होता है, सपोज ये एक हिल रेंज है, ये एक हिल रेंज है, इसके बीच में जो लैंडमास रहता है, जो प्लेन्स रहते हैं, उसको हम लोग वैली कहते हैं। तो कुछ इंपॉर्टेंट वैलीज जो कि ट्रांस हिमालयाज के अंदर है वो आपकी है, है शिगर, नुब्रा एंड हुंजा वैलीज। ठीक है, यहाँ पर आपका एक इंपॉर्टेंट ग्लेशियर भी सिचुएटेड है, दैट इज सियाचिन ग्लेशियर, सबसे ऊंचा ग्लेशियर है। ओके, उसके अलावा लद्दाख रेंजेस में बात की जाए तो वहां पर गुल्ला मानता करके जो रेंज है वो सबसे हाईएस्ट पीक है उसकी। ओके, यहाँ तक क्लियर है आपको? अच्छा, द ट्रांस हिमालयाज को हम लोग तिब्बतन हिमालयाज भी कहते हैं क्योंकि इसका जो मेजर पार्ट है वो तिब्बतन प्लेटो में लाई करता है, तिब्बतन हिमालय तिब्बत में लाई करता है, इसलिए इसको हम लोग तिब्बतन हिमालयाज भी कहते हैं। आ जाते हैं हमारे सेकंड पार्ट पे, that is your greater Himalayas. Greater Himalayas आपका कहाँ से कहाँ तक है? ग्रेटर हिमालयाज का अगर एक्सटेंड की बात की जाए तो कश्मीर के अंदर, जम्मू एंड कश्मीर के अंदर नंगा पर्वत से लेकर जो अभी कहाँ तक, नामचा बारवा तक ये सिचुएटेड है। उसके अलावा इसके लेंथ और इनकी बात की जाए कि भाई ये लंबाई में कितना है, तो ये आपका 2500 मीटर तक, 2500 यानी कि 2.5 किलोमीटर तक इसकी लंबाई है। साथ ही में इसकी हाइट देखी जाए तो ये 600 मीटर, 600 क्या, छह सौ, मीटर तक इसकी क्या है हाइट है। और साथ ही में जो इसकी ब्रेथ है यानी कि इसमें जो चौड़ाई है वो आपको पाँच किलोमीटर तक देखने को मिलती है। ग्रेटर हिमालयाज में चौड़ाई जो है वो बहुत कम है। यहाँ पर सबसे इसकी जो सबसे हाईएस्ट पिक है वो आपकी है माउंट एवरेस्ट। उसके अलावा जो इसके इंपॉर्टेंट पिक्स हैं उसमें आ जाती है आपकी कंचनजंगा, माकुल, धौलागिरी, नामचा बारवा, अन्नपूर्णा, नंदा देवी, ये कुछ इसके इंपॉर्टेंट हिल्स हैं। फिर हम लोग वैलीज की बात करते हैं। अभी हमने आपको बताया था कि वैलीज क्या होती हैं, तो इसमें कुछ इंपॉर्टेंट वैलीज है जैसे कि कश्मीर वैली है, लाहौल स्पीति है, ये इसकी कुछ इंपॉर्टेंट वैलीज हैं। यहाँ पर आपको ग्रासलैंड्स भी देखने को मिलेंगे, यानी कि घास के मैदान भी देखने को मिलेंगे जिनको मर्ग कहा जाता है, जैसे कि सोनमर्ग, गुलमर्ग, ये कुछ इंपॉर्टेंट है। उसके बाद बुग्याल और प्यार, ये भी जो है दो इंपॉर्टेंट आपके ग्रासलैंड्स है। इस वीडियो को हम लोग यहीं एंड करते हैं। आई होप आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो please hit the like button और इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा सो that आपको ऐसे Videos आगे मिलते रहें। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं with the middle Himalayas and lesser Himalayas and फिर इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उनको डिस्कस करेंगे। उसके अलावा जो पैसेस और इनके ऊपर जो डिटेल्स वगैरह हैं उनको हम लोग एक सेपरेट वीडियो लेंगे जिसके अंदर हम सब इंपॉर्टेंट पासेस और सारी पिक्स को मैं एक ही जगह कवर करवा दूंगी। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।